Hello everyone, welcome to GSB. आज हम लोग जीएस सीरीज का सेट फोर करने वाले हैं। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए, क्योंकि एग्जाम में एक एक क्वेश्चन और एक एक नंबर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा फर्स्ट, सेकंड और थर्ड वीडियो नहीं देखा तो उन वीडियोस को जरूर देखिए। आइए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन के साथ। क्वेश्चन नंबर वन है, मोहिनीअट्टम किस राज्य का प्रमुख लोक नृत्य है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मोहिनीअट्टम केरल का प्रमुख लोक नृत्य है। भारत में टोटल क्लासिकल डांस कितने हैं? ये सारे क्वेश्चन आप लोगों को रटा हुआ होना चाहिए, क्योंकि ये सब क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो भारत में टोटल आठ क्लासिकल डांस है और मोहिनीअट्टम ऐसा क्लासिकल डांस है जो सिर्फ महिलाओं के द्वारा ही किया जाता है। मोहिनीअट्टम के अलावा कथकली भी केरल का लोक नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तुलबुल परियोजना किस नदी पर है? तो तुलबुल परियोजना झेलम नदी पर है। झेलम नदी कहाँ है? जम्मू कश्मीर में। इसकी शुरुआत कब हुई थी? इसकी शुरुआत 1987 में हुई थी, लेकिन भारत और पाकिस्तान के बीच इस परियोजना पर समझौता नहीं होने के कारण वर्तमान में यह कार्य बंद पड़ा हुआ है। झेलम नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो झेलम नदी का उद्गम वेरीनाग में एक झरने से होता है, जो कश्मीर घाटी में दक्षिण पूर्वी हिस्से में पीर पंजाल में है। इसके बाद यह श्रीनगर और वुलर झील से होकर बहती है और एक विशाल खड्ड से होकर पाकिस्तान में प्रवेश कर जाती है। झेलम झेलम नदी का प्राचीन नाम क्या है? तो झेलम नदी का प्राचीन नाम वितस्ता है। टोटल पंचनद पंचनद जो है झेलम, चनाब, रावी, व्यास, सतलज, इसका आपको प्राचीन नाम जरूर याद रखना है, क्योंकि ये सब क्वेश्चंस डायरेक्ट पूछे जाते हैं एग्जाम में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में नियमित जनगणना की शुरुआत कब हुई? तो इसका आंसर होगा 1881 में। किसके समय में? लॉर्ड रिपन के समय में। और तब से लेकर आज तक प्रत्येक दस दस वर्ष के अंतराल पर नियमित जनगणना होती है। रिपन का कार्यकाल कब से कब तक था? तो 1880 से चौरासी तक था। भारत में पहली बार जनगणना कब हुई थी? लॉर्ड मेयो के काल में अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है कि 2021 की जो जनगणना होगी वो कौन सी जनगणना होगी? तो 2021 की जो जनगणना होगी वो सोलहवीं जन जनगणना होगी तथा स्वतंत्र भारत की आठवीं जनगणना होगी। ये भी क्वेश्चन डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जा चुका है कि 2011 की जनगणना कौन सी जनगणना थी। तो इस, इससे आप लोग पता लगा सकते हैं कि 2011 की जनगणना पंद्रहवीं जनगणना थी तथा स्वतंत्र भारत की सातवीं जनगणना थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्वाशियोरकोर और मेरास्मस नामक रोग किसकी कमी से होता है? तो इसका आंसर होगा प्रोटीन की कमी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीवान ए कोही नामक कृषि विभाग की स्थापना किसने की थी? तो दीवान ए दीवान ए कोही नामक कृषि विभाग की स्थापना मोहम्मद बिन तुगलक ने की थी। मोहम्मद बिन तुगलक को और किन किन नामों से जाना जाता है? तो इन्हें पागल, स्वप्नशील या रक्त पिपाशु भी कहा जाता था।
अफ्रीकी यात्री इब्न बतूता मोहम्मद बिन तुगलक का ही समकालीन था। <clears throat> अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए, आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुभाष चंद्र बोस के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो इसका आंसर होगा C R Das. C R Das यानी चितरंजन दास। तो 1922 के गया के अड़तीसवें अधिवेशन की अध्यक्षता सी आर दास ने ही की थी। सी आर दास को देशबंधु के नाम से जाना जाता था। देशबंधु की उपाधि इन्हें किसने दी? तो देशबंधु की उपाधि इन्हें जनता की तरफ़ से दी गई थी, इनके त्याग और बलिदान को देखते हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओपेक। ओपेक का मुख्यालय कहाँ है? ओपेक का फुल फॉर्म क्या होता है? Organisation of petroleum European countries. OPEC का मुख्यालय वियना, ऑस्ट्रिया में है। ओपेक की स्थापना कब हुई थी? 1960 में हुई थी तथा इसके सदस्य देशों की संख्या 14 है। डचिगम राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो डचिगम राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर में स्थित है। आप सबको ये बहुत अच्छे से मालूम होगा कि जम्मू कश्मीर में केसर का उत्पादन सबसे अधिक होता है तथा जम्मू कश्मीर में ही मीठे पानी की सबसे बड़ी प्राकृतिक झील है वुलर झील। आप लोगों को साथ ही साथ ये भी ध्यान रखना होगा कि जम्मू कश्मीर में मतलब भारत का उत्तरी बिंदु कौन सा है? तो भारत का उत्तरी बिंदु जम्मू कश्मीर में स्थित है, जिसका नाम है इंदिरा कॉल। तो अब क्वेश्चन बनता है कि भारत का दक्षिणी बिंदु कौन सा है? तो भारत का दक्षिणी बिंदु अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है, जिसका नाम है इंदिरा पॉइंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में ज्वालामुखी उद्गार से निर्मित झील कौन सी है? इसका आंसर होगा लोनार झील। लोनार झील कहाँ स्थित है? महाराष्ट्र में। भारत में दो प्रसिद्ध ज्वालामुखी द्वीप हैं। कौन कौन से हैं? बैरन द्वीप और नारकोंडम द्वीप। बैरन द्वीप जो है वो निकोबार द्वीप समूह में स्थित है और जो कि एक सक्रिय ज्वालामुखी है तथा नारकोंडम द्वीप एक सुसुप्त ज्वालामुखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्य महिला सभा की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो पंडिता रमाबाई के द्वारा। पंडित पंडिता रमाबाई पहली ऐसी संस्कृत की स्कॉलर थी जिन्हें पंडिता की उपाधि से सम्मानित किया गया था। फिर इनका महत्वपूर्ण योगदान महिला शिक्षा और महिलाओं के अधिकारों में था। महिला शिक्षा के लिए इन्होंने बहुत प्रयत्न किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाडगिल कमेटी और कस्तूरी रंगन कमेटी का संबंध किससे है? तो गाडगिल कमेटी और कस्तूरी रंगन कमेटी पश्चिमी घाट के संरक्षण से संबंधित है। पश्चिमी घाट को सह्याद्री भी कहते हैं। सह्याद्री दो भागों में विभाजित होती है 16 डिग्री अक्षांश के द्वारा, उत्तरी सह्याद्री और दक्षिणी सह्याद्री में। उत्तरी सह्याद्री और दक्षिणी सह्याद्री का सर्वोच्च शिखर कालसुबाई है, जिसकी ऊंचाई लगभग सोलह मीटर है। पश्चिमी घाट के कुछ महत्वपूर्ण दर्रे हैं, जैसे थाल घाट, भोर घाट, पाल घाट तथा शेनकोटा। ये चारों दर्रे उत्तर से दक्षिण की ओर इसी क्रम में आते हैं। पश्चिमी घाट से रिलेटेड कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स है, जैसे भारत के पश्चिमी तट को तीन भागों में बांटा गया है। कौन कौन से? कोंकण तट, केनरा तट तथा मालाबार तट। तो गुजरात से गोवा तक के तट को कोंकण तट तथा गोवा से मंगलुरु तक के तट को केनरा तट तथा मंगलुरु से कन्याकुमारी तक के तट को मालाबार तट कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृद्धावस्था और उसके रोगों का वैज्ञानिक अध्ययन क्या कहलाता है? तो इसको जेरोंटोलॉजी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सरदार सरोवर परियोजना का संबंध किस राज्य से है? किस राज्य से पूछ रहा है तो उसका आंसर होगा गुजरात। ये किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो केवडिया डिस्ट्रिक्ट के समीप है ये, नर्मदा नदी पर स्थित है। इस परियोजना से चार राज्यों, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और राजस्थान को जल और इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई की सुविधा प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्वेत प्रकाश के प्रिज्म द्वारा बने वर्णक्रम में किस रंग के प्रकाश का सबसे अधिक विचलन होता है? तो इसका आंसर होगा वॉयलेट कलर। पिछले पिछले वीडियो में हमने आप लोगों को बताया था कि वॉयलेट कलर का स्कैटरिंग सबसे ज़्यादा होता है और रेड कलर का स्कैटरिंग सबसे कम होता है। वॉयलेट कलर का वेवलेंथ सबसे कम होता है और इसका रेड कलर का वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होता है, इसलिए सबसे ज़्यादा विचलन वॉयलेट कलर का होता है और रेड कलर का विचलन सबसे कम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तारीख फिरोज शाही किसकी कृति है? तो तारीख फिरोज शाही जियाउद्दीन बर्नी की कृति है। जियाउद्दीन बर्नी मोहम्मद बिन तुगलक और फिरोज शाह तुगलक के समकालीन थे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से विटामिन का संश्लेषण हमारे शरीर के अंदर होता है? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा विटामिन डी और विटामिन के। विटामिन डी और विटामिन के का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन डी का नाम है कैल्सीफेरॉल और विटामिन के का नाम है फिलोक्विनोन। ये हमने आपको कल के वीडियो में भी बताया था। विटामिन डी का कार्य क्या है? तो विटामिन डी की कमी से रिकेट्स नामक रोग होता है तथा विटामिन के का कार्य क्या है हमारे शरीर के अंदर? ये रक्त का थक्का बनने में सहायता करता है। कल के वीडियो में हमने आप लोगों को ये भी बताया था कि रक्त का थक्का बनने में उत्तरदायी प्रोटीन कौन सा है? इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना, आप लोग ज़रूर से ज़रूर इसका आंसर दें। अच्छा, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है कि विटामिन डी का संश्लेषण और विटामिन के का संश्लेषण, संश्लेषण मतलब फॉर्मेशन हमारे शरीर में कैसे होता है? तो विटामिन डी का संश्लेषण सूर्य के प्रकाश में उपस्थित पराबैंगनी किरणों से स्किन द्वारा होता है, जबकि विटामिन के का फॉर्मेशन हमारे शरीर में जीवाणुओं द्वारा होता है। जीवाणु मतलब बैक्टीरिया के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पीलीभीत टाइगर रिजर्व कहाँ स्थित है? तो पीलीभीत टाइगर रिजर्व उत्तर प्रदेश में स्थित है। उत्तर प्रदेश में एक और बहुत महत्वपूर्ण नेशनल पार्क स्थित है, जिसका नाम है दुधवा नेशनल पार्क।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति को संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा अध्यादेश की, अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई है? तो इसका आंसर होगा अनुच्छेद 123, आर्टिकल 123 के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करते हैं। जबकि गवर्नर किस किस आर्टिकल के तहत जारी करते हैं? तो गवर्नर अनुच्छेद 213 के तहत, 213 के तहत जारी करते हैं। जब हम जब हम संसद की बात करें तो लोकसभा और राज्यसभा जब दोनों सदन सत्र में नहीं होते हैं तो राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करते हैं। इस अध्यादेश को संसद सत्र शुरू होने के छह सप्ताह के अंदर पारित कराना होता है, नहीं तो यह निरस्त हो जाता है। ये आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा कि छह सप्ताह के अंदर पारित कराना होता है, ना कि छह महीना या दो महीना, छह सप्ताह। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार सर्व, सर्वाधिक साक्षरता प्रतिशत वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो इसका आंसर होगा लक्षद्वीप। और लक्षद्वीप में कितनी प्रतिशत साक्षरता थी? तो साक्षरता है 91.8 परसेंट। अफगानिस्तान के प्रति शानदार निष्क्रियता की नीति किसने अपनाई थी? इसका आंसर होगा लॉर्ड लॉरेंस। लॉर्ड लॉरेंस का कार्यकाल क्या था? 1864 टू 1869। लॉर्ड लॉरेंस ने कुछ और इंपॉर्टेंट कार्य किए थे, जैसे लॉर्ड लॉरेंस ने ही एक अकाल आयोग का गठन किया था हेनरी कैंपबेल के नेतृत्व में, तथा लॉर्ड लॉरेंस के ही समय में भारत और यूरोप के बीच प्रथम टेलीग्राफ सेवा शुरू की गई थी 1865 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौथ एवं सरदेशमुखी कर किसके द्वारा लगाया गया था? तो इसका आंसर आप लोग बहुत अच्छे से जानते होंगे। इसका आंसर होगा शिवाजी। चौथ क्या होता था? चौथ एवं सरदेशमुखी किसको कहते थे? तो चौथ भू राजस्व का एक चौथाई हिस्सा था, जो मराठा लोग इसलिए लेते थे कि वो उस क्षेत्र पर आक्रमण नहीं करेंगे जिस क्षेत्र से वो चौथ लेते थे। जबकि सरदेशमुखी क्या होता था? सरदेशमुखी टेन परसेंट का अतिरिक्त अधिभार था। अधिभार मतलब सरप्लस, जो मुगलों के अधीन था तथा जिस पर मराठा अपना दावा करते थे। मतलब ये सरदेशमुखी उस क्षेत्र से लिया जाता था जो मुगलों के अधीन था तथा जिस पर मराठा अपना दावा करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? विश्व खाद्य दिवस 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। 16 अक्टूबर को ही क्यों मनाया जाता है? क्योंकि संयुक्त राष्ट्र ने 16 अक्टूबर 1945 को खाद्य एवं कृषि संगठन FAO, food and agricultural organisation की स्थापना की थी, जो बदलती तकनीक जैसे कृषि, पर्यावरण, पोषक तत्व और खाद्य सुरक्षा के बारे में जानकारी देता है। एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट इससे आ रहा है अभी, इससे आता है कि भारत सरकार ने वर्ष 2022 तक भारत को ट्रांस फैट मुक्त बनाने का लक्ष्य निर्धारित किया है। तो मतलब किस वर्ष तक ट्रांस फैट मुक्त बनाने का लक्ष्य निर्धारित किया है? तो इसका आंसर होगा 2022। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? तो प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल है सी राजगोपालाचारी, जबकि स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड माउंटबेटन।
जब भारत को स्वतंत्रता प्राप्त हुई थी तो उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? ये क्वेश्चन कितने बार एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, तो इसका आंसर होगा जेबी कृपलानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैलोमल का रासायनिक नाम क्या है? कैलोमल का रासायनिक नाम मर्क्यूरस क्लोराइड है, जिसका केमिकल फॉर्मूला होता है H G two C L two. Next question है कि भारत में मिट्टी बचाओ अभियान सर्वप्रथम कहाँ शुरू हुआ था? इसका आंसर होगा होशंगाबाद एमपी में। कब हुआ था? तो 1972 में। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो आप लोग वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए, हरा कसिस या हरा थोथा का रासायनिक नाम क्या है? ये हमने आप लोगों को पहले या दूसरे वीडियो में ही बताया है। आप लोगों को इसका आंसर जरूर कमेंट बॉक्स में दे, देना है। साथ ही साथ ये भी बताना है कि आप लोगों को वीडियो कैसा लगा। थैंक यू, जय हिंद।